लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा चोट जिस वर्ग को पहुंची है वो है प्रवासी मजदूर और दिहाड़ी मजदूर, और उनकी स्थिति क्या है हम पिछले कुछ दिनों से लगातार देख रहे हैं। अभी भी उनकी स्थिति में कोई सुधार या बदलाव नज़र नहीं आ रहा है। अभी भी बहुत सारे प्रवासी मजदूर अपने घर जाने के लिए उत्सुक हैं। इनके सारे जो मुद्दे हैं, अभी तक जितनी जानें इन प्रवासी मजदूरों की गई है और बहुत सारे लोग अभी भी अपने घर नहीं पहुंचे हैं, उन सबके लिए आज देश भर में सत्याग्रह किया जा रहा है, मौन सत्याग्रह। देश के बीस राज्यों से लोग इसमें शामिल हैं। रोजी रोटी अधिकार अभियान, ये जो राष्ट्रीय मोर्चा है बहुत सारे संगठनों का, ट्रेड यूनियंस का, इसके द्वारा ये सत्याग्रह किया जा रहा है सरकार का ध्यान खींचने के लिए, समाज का ध्यान खींचने के लिए और मजदूरों के प्रति सम्मान जताने के लिए, और उनकी जो मांगे हैं वो मांगे पूरी हो। उसमें यूनिवर्सल पी डी एस यानी सबको राशन मिले जो अनकंडीशनल हो, सबके लिए ट्रांसपोर्ट की फ्री व्यवस्था शुरू रखी जाए, नरेगा के तहत काम उनकी अपनी अपनी जगह पे गांव में शुरू करना बहुत ही ज़रूरी है, वो शुरू किए जाए। जिनकी मजदूरी नहीं मिली है पिछले कुछ दिनों से, वो मजदूरी देने का प्रबंध किया जाए और कोई व्यवस्था उसके लिए कार्यान्वित की जाए। सबको फ्री हेल्थ सर्विसेज मिले और जो मजदूर पिछले दो महीने से बेरोज़गार है, ऐसे सारे दिहाड़ी मजदूरों के लिए और असंगठित क्षेत्र के मजदूरों के लिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र द्वारा साढ़े सात हज़ार रुपये उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाएं। ये सारी मांगे लेकर ये सत्याग्रह चल रहा है। देश में सब लोग शामिल है, साथ दीजिए।
मिट्टी की खुदाई की भट्टी को जलाया रे,
मिट्टी की खुदाई की भट्टी को जलाया रे,
ईंटों को पकाया मैंने बंगला बनाया रे।
ईंटों को पकाया मैंने बंगला बनाया रे।
संसद का हर एक खंबा मैंने ही उठाया रे।
संसद का हर एक खंबा मैंने ही उठाया रे।
सोऊं क्यों फुटपाथ पे के मेरे लिए काम नहीं।
सो क्यों फुटपाथ पे के मेरे लिए काम नहीं।
क्यों फुटपाथ पे के मेरे लिए काम नहीं।
धागे को बनाया मैंने, मिलों को चलाया रे।
धागे को बनाया मैंने, मिलों को चलाया रे।
ताना बाना जोड़ के कपड़ा बनाया रे।
ताना बाना जोड़ के कपड़ा बनाया रे।
सपनों के रंगों में उनको सजाया रे।
सपनों के रंगों में उनको सजाया रे।
मुझे कफन नहीं रे कि मेरे लिए काम नहीं।
मुझे कफन नहीं रे कि मेरे लिए काम नहीं।
मुझे कफन नहीं रे कि मेरे लिए काम नहीं।